नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम सही जानकारी सबसे पहले प्रोवाइड की जाती है। और अगर आप चाहते हैं कि आपको सही जानकारी ही मिले तो आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। वीडियो सर्च करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा तो। आज आपको सभी को पता है कि हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाली है SI exam को लेके, कि भी SI exam है उसको जो ईडब्ल्यूएस को एक प्रकार से टाइम नहीं मिला, उसको लेके इस चीज़ की सुनवाई होने वाली है कि भी जल्दी से जल्दी इसको पोस्टपोन करो। और इसके अलावा भी एक मुद्दा ये उठाया जाएगा कि संभाग वाइज जो देना था एडमिट कार्ड वो नहीं दिया गया, एग्जाम सेंटर है वो दूसरे संभाग में दिए गए, जिसके कारण क्या है कि बच्चों को जाने में भी परेशानी हो रही है। तो ये मुद्दा भी आज वहाँ पे उठाया जाएगा। तो क्या आज पोस्टपोन्ड होने के कितने चांस हैं, केस डिटेल में आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि कितने बजे तक आपका फाइनल फैसला है वो आ जाएगा, सब कुछ आपको इसमें बता दिया जाएगा। तो देखिए मैं आपको पूरी केस डिटेल दिखा देता हूँ पहले। यहाँ पे आप देखिए तेरह नंबर कोर्ट है। तेरह नंबर कोर्ट में जो जस्टिस रहने वाले हैं वो अरुण भंसाली रहने वाले हैं। एडवोकेट यहाँ पे रहने वाले हैं अंकित विश्नोई। यहाँ पे आप देख सकते हो अंकित विश्नोई एडवोकेट रहने वाले हैं और विप्र सेना के द्वारा ये जो रिट है वो लगवाई गई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और ये एक सौ सैंतालीस नंबर केस है। एक सौ सैंतालीस नंबर के केस की जो मतलब आप ये मान सकते हो कि 12 बजे तक के सुनवाई है वो हो जाएगी। बारह साढ़े बारह के आसपास आराम से सुनवाई है वो स्टार्ट हो जाएगी। एक बजे तक डेढ़ बजे तक आराम से फैसला इस चीज़ का आ जाएगा। तो चैनल है वो सब्सक्राइब कर लेना ताकि जैसे ही अपडेट आए तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, देखिए एग्जाम पोस्टपोन्ड होने के कितने चांस है यहाँ पे आप देख सकते हो। अगर जो अपनी गवर्नमेंट है, राजस्थान गवर्नमेंट ये चाहेगी कि वे एग्ज़ाम पोस्टपोन करना है या नहीं करना, अगर गवर्नमेंट ने पहले ही सोच लिया है कि वे एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं करना है तो वो मतलब आसानी से ये इनका काम हो जाएगा, क्योंकि सब ये हाईकोर्ट को ये इतना तो मतलब बोल देंगे कि भाई आप एक प्रकार से ये कर देना कि भाई सुनवाई है वो एक प्रकार से टाल देना एक दिन के लिए। फिर बताया जा रहा है कि तीन दिन की छुट्टियाँ हैं यहाँ पे, हाईकोर्ट की तीन दिन की छुट्टी बताई जा रही है। तो फिर आज जैसे नौ तारीख हो गई, दस, ग्यारह और बारह, फिर तेरह तारीख को तो एग्ज़ाम ही है। तो ऐसा करके मतलब हो भी सकता है कि भी सरकार ये चाहे नहीं चाहे कि भी एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो, तो ये सिस्टम भी हो सकता है कि सुनवाई है वो आज मतलब पूरा फैसला है वो नहीं सुनाया जाए, एक दिन के आगे की जो तारीख है वो दे दी जाए और फिर वो जो अपना एग्ज़ाम है वो तेरह तारीख को ही हो जाए। तो ये भी हो सकता है, बाकी अभी तक कुछ पता नहीं है। पचास पचास परसेंट यहाँ पे चांस हैं कि भी कुछ हो सकता है। बाकी दुआ मतलब आप सभी यही करना कि भाई बच्चों के हक में फैसला आए, उम्मीद सभी की यही रहेगी। तो मिलते हैं बारह बजे तक।